हे गाइस, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप moto edge 40 में Always On Display को कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस, इस फ़ोन में आपको मोटो का एक ऐप देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसको आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पर गाइस आपको पर्सनलाइज का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस आपको नीचे पीक डिस्प्ले का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर गाइज आपको कस्टमाइजेशन ज़्यादा देखने को नहीं मिलेंगे, बट काफ़ी अच्छा लगता है ये देखने में। तो कुछ इस तरह के आपको क्लॉक स्टाइल देखने को मिल जाएंगे। इनमें से गाइज कोई भी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं और कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अगर गाइज कोई भी मैसेज आता है तो आप यहीं से इसको डायरेक्ट रिप्लाई कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा है ये फीचर भी। इसके बाद गाइज आप नीचे देखेंगे तो एज लाइट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। गाइज इस पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा आपको। तो यहाँ से आप अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं, इसका कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं, इसको भी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। Incoming calls, alarms, app notification, तो इनके लिए आप इनेबल कर सकते हैं। इसके बाद गाइस आपको यहीं पे Fingerprint Animation का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन Fingerprint Animation अभी देखने को मिल जाएंगे। तो इन तीनों में से आप कोई भी अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। तो बस गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही था। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना एंड गाइज नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep smiling.
Please subscribe to my YouTube channel, guys. Target whatever.